Hello friends, study with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है। भारत मैप सीरीज में आज हम भारत के मानचित्र पर भारत के जैवमंडल आरक्षित क्षेत्रों को देखेंगे, यानी बायोस्फीयर रिजर्व्स के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम बायोस्फीयर रिजर्व्स यानी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र क्या होता है उसको भी थोड़ा संक्षिप्त में जान लेते हैं। देखिए, 1976 में ये कॉन्सेप्ट आया, यूनेस्को ने जो है इस प्रकार के जैवमंडल क्षेत्र जो है घोषित किए। इसमें क्या होता है कि पूरा का पूरा एक प्राकृतिक जो पारिस्थितिक तंत्र होता है, जिसमें पेड़ पौधे, नदियाँ, पहाड़, जीव जंतु, पशु, वनस्पति जो भी होता है उस एरिया में सब कुछ ज्यों का त्यों संरक्षित कर दिया जाता है। देखिए, जो आप देखते हैं अन्य चीज़ें वहाँ पर किस किसी विशेष प्राणी के लिए या किसी विशेष जानवर इत्यादि के लिए बनाया जाता है, लेकिन इसमें पूरा का पूरा पारिस्थितिक तंत्र जैसा होता है नेचर में उसी को पूरी तरीके से संरक्षित कर दिया जाता है, तो उसे कहते हैं जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र। देखिए, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र जो है उसको अगर हम थोड़ा सा यहाँ पर संक्षिप्त में देखना चाहें तो इसमें तीन क्षेत्र होते हैं। इसको तीन क्षेत्रों में बांटा जाता है। जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र में तीन क्षेत्र होते हैं। एक तो होता है कोर, एक होता है कोर। जो कोर एरियाज होते हैं जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र में, वहाँ पे सिर्फ मॉनिटरिंग का काम कर सकते हैं, वहाँ पे सिर्फ मॉनिटर कर सकते हैं, चीज़ों को देख सकते हैं और ऐसे वैज्ञानिक शोध कर सकते हैं जिससे वहाँ के पारिस्थितिकी तंत्र पे कोई भी बैड इफेक्ट ना पड़े। वहाँ पे ना तो अधिवास यानी मानव को रहने की अनुमति नहीं है, वहाँ पे पर्यटन, मनोरंजन कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ सीमित वैज्ञानिक क्रियाकलाप हो सकते हैं, वो भी ऐसे जिनसे कि वहाँ की पारिस्थितिक तंत्र पे कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। तो ये होता है कोर एरिया। दूसरा एरिया जो होता है वो उसको बफर जोन कहा जाता है, इसको कहते हैं बफर जोन। बफर जोन में जो है सीमित क्रियाकलाप अलाउड होते हैं। जो आपका है बफर जोन, इसमें क्या क्या अलाउ है देखिए, बफर जोन। बफर जोन में जो है वो शोध, प्रशिक्षण, यहाँ पे शोध कार्य भी हो सकते हैं, प्रशिक्षण का भी कार्य हो सकता है, एजुकेशन से रिलेटेड यानी शिक्षा संबंधी काम हो सकते हैं और सीमित पर्यटन भी हो सकता है इसमें, सीमित पर्यटन। तो यहाँ पर कुछ अनुशासित क्रियाकलाप होते हैं जैसे स्वाद, शोध के कार्य, प्रशिक्षण, शिक्षा संबंधी, सीमित पर्यटन इत्यादि के काम यहाँ पर कराए जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मानवीय क्रियाकलापों को बहुत ज़्यादा अनुमति नहीं है, जैसे कि अधिवास वगैरह नहीं हो सकते हैं, सिर्फ इन चीज़ों को अलाउ किया गया है। इसके बाद जो एरिया होता है उसको कहते हैं आपका, ये जो बाहर है इसको कहते हैं संक्रमण क्षेत्र, यानी transition zone, buffer zone, core और और ये हो गया आपका बाहर जो है इसको कहते हैं संक्रमण क्षेत्र, संक्रमण क्षेत्र यानी ट्रांजिशन जोन। इसमें जो है विकास कार्य हो सकते हैं, योजनाओं संबंधी कार्य हो सकते हैं और मानवीय क्रियाकलापों को भी अनुमति है। यहाँ पे शोध, प्रशिक्षण, शिक्षा, पर्यटन, यानी यहाँ पे आपका पर्यटन को भी अनुमति है, अधिवास को भी अनुमति है, यानी यहाँ पे मनुष्य रह सकता है, अधिवास को भी यहाँ पर अनुमति दी गई है और मानवीय क्रियाकलाप यहाँ पर होते रहते हैं, मानवीय क्रियाकलाप। तो इस प्रकार से जो बायोस्फीयर रिजर्व होता है उसके तीन जोन होते हैं, कोर, बफर जोन और संक्रमण क्षेत्र। तो अब हम यहाँ पर देखेंगे भारत में कौन-कौन से बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र हैं। तो टोटल अगर हम बात करें, टोटल नंबर जो है अभी वर्तमान तक 18 जो हैं वो जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हैं। कितने हैं टोटल? 18 जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र भारत में अभी तक हैं 2023 तक। इसमें से 11 जो हैं, इसमें से लिख लें, अदर नहीं है ये, इसी में से हैं। इसमें से 11 जो हैं वो यूनेस्को यूनेस्को द्वारा जो है विश्व विरासत है ये, यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। यूनेस्को क्या है? United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. तो इसके द्वारा इन 18 में से 11 को संरक्षित किया गया है। अभी 2018 में कंचनजंगा को लेटेस्ट यूनेस्को साइट घोषित किया गया था। तो टोटल तो 18 हैं और इनमें से 11 यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत घोषित हैं। तो आपको टोटल 18 यहाँ मैप पे जानने हैं और साथ ही में आपको ये भी याद रखना है कि उनमें से कौन से 11 हैं जो यूनेस्को की साइट हैं। तो चलिए हम सबसे पहले वही जो 11 हैं जो कि यूनेस्को की साइट हैं, सबसे पहले उन्हीं को हम मार्क कर लेते हैं मैप पे, ताकि आपको आसानी रहेगी समझने में। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे नीलगिरी। नीलगिरी जो है वो कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु के बॉर्डर पे है। ये है आपका नीलगिरी।
नीलगिरी, जो भी मैं यहाँ पे रेड से लिखूँगा वो सब यूनेस्को की साइट हैं। नीलगिरी, नीलगिरी यूनेस्को की साइट है और ये जो है 2002 में, 2002 में जो है यूनेस्को की साइट बना था। 2002 में यूनेस्को की साइट, सॉरी 2002 में नहीं, 2000 में ही ये नीलगिरी जो है यूनेस्को की साइट बन गया था, वर्ष 2000 में नीलगिरी। तो ये एक प्रकार से आप कह सकते हो भारत का प्रथम जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है। भारत का प्रथम, भारत का प्रथम जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, आरक्षित क्षेत्र। इसके विषय में आपको स्टेट याद रखनी है, तीन स्टेट में है ये। देखिए केरल तो आपको यहाँ पे पता ही चल रहा है, केरल और तमिलनाडु और कर्नाटक, तीनों प्रदेश के ये बॉर्डर पे है नीलगिरी की पहाड़ियों में। और ये जो है भारत का पहला, भारत का पहला जो है जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र भी है। तो इस तरीके से आपने नीलगिरी के विषय में जाना जो भारत का प्रथम जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है। इसके बाद में दूसरा जो है सुंदरबन, ये जो मैं क्रम लिख रहा हूँ ये क्रम भी बिल्कुल वही है जिस क्रम में ये यूनेस्को द्वारा बनाए गए हैं। तो दूसरा है सुंदरबन, और सुंदरवन जो हमारा है वेस्ट बंगाल में है सुंदरवन। ये कौन सा है? सुंदरवन, सुंदरवन, सुंदरबन 2001 में जो है यूनेस्को की साइट बना था, 2001 यूनेस्को की साइट बना था। तो ये हो गया आपका वेस्ट बंगाल में सुंदरबन। और तीसरे नंबर पे मन्नार की खाड़ी जो कि तमिलनाडु में है, मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी आपका कहाँ पे है? यहाँ पे आपका है मन्नार की खाड़ी, तमिलनाडु। मन्नार की खाड़ी, गल्फ ऑफ मन्नार। ये बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ है? तमिलनाडु में है। और ये जो है 2001 में ये भी यूनेस्को की साइट बना था, 2001 में यूनेस्को। जितना भी मैं रेड से लिख रहा हूँ वहाँ पे मैं वर्ष और यूनेस्को भी लिख रहा हूँ। तो ये तीसरे नंबर पे भारत में आया तमिलनाडु में। और इसके बाद नंदा देवी उत्तराखंड में 2004 में, उत्तराखंड में नंदा देवी 2004 में। तो यहाँ पे आ जाइए, ये उत्तराखंड हमारा स्टेट है और यहाँ पे है नंदा देवी पर्वत। तो नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व है और ये कब बना? ये 2004 में यूनेस्को की साइट बना। वर्ष आपको बहुत ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं आपको इसलिए लिख दे रहा हूँ क्योंकि कभी-कभी क्रम या वर्ष पूछ भी लिया जाता है, खास करके शुरुआत और आखिरी वाले या जो विशेष इंपॉर्टेंट हैं। तो नंदा देवी यूनेस्को की साइट है, बायोस्फीयर रिजर्व सभी हैं जितने भी मैं इस क्लास में बताऊंगा। तो ये है आपका चौथा। और पांचवा है नोक्रेक मेघालय, नोक्रेक मेघालय। अच्छा, इसके साथ साथ कुछ और भी खास चीज़ें कहीं-कहीं पर आपको जाननी होंगी, जैसे कि जो मन्नार की खाड़ी है वो समुद्री गाय के लिए जो है वो फेमस है, समुद्री गाय के लिए फेमस है जो मन्नार की खाड़ी है समुद्री गाय के लिए। और जो नीलगिरी है यहाँ पे जो है पूंछ, अ, अ, जो है, अ, टहर वाले जो शेर होते हैं उस तरीके के यहाँ पर पाए जाते हैं नीलगिरी में समुद्री गाय। और नंदा देवी आपका हो गया उत्तराखंड में। इसके बाद मेघालय में है नोक्रेक, मेघालय में नोक्रेक, तो ये हमारा स्टेट है मेघालय, मेघालय ये है। और मेघालय में आपको कौन सा जानना है? नोक्रेक, नोक्रेक ये है मेघालय, स्टेट का नाम है मेघालय। मेघालय में है नोक्रेक। और जो नोक्रेक है वो 2009 में, 2009 में यूनेस्को की साइट बना था। और ये खास करके लाल पांडा के लिए जाना जाता है, लाल पांडा। तो ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन, तो ये भी आप याद रखेंगे नोक्रेक के विषय में। इसके बाद जो मध्य प्रदेश में पचमढ़ी है, जहाँ पे गिलहरी बहुत पाई जाती हैं मध्य प्रदेश में पचमढ़ी, तो वो भी जो है आपका यूनेस्को की साइट है मध्य प्रदेश में पचमढ़ी, यहाँ पे पड़ेगा आपका मध्य प्रदेश में पचमढ़ी। यहाँ पे ये हमारी स्टेट हो गई मध्य प्रदेश। और यहाँ पे आपको याद रखना है पचमढ़ी। पचमढ़ी जो बायोस्फीयर रिजर्व है ये मध्य प्रदेश में है और ये 2009 में बना था यूनेस्को की साइट। 2009 में यूनेस्को की साइट बनाया गया वर्ल्ड हेरिटेज के रूप में। और यहाँ पे गिलहरी जो है वो बहुत फेमस है, गिलहरी के लिए जाना जाता है पचमढ़ी। इसके बाद में जो सातवां है वो उड़ीसा में है, जो रॉयल बंगाल टाइगर के लिए जाना जाता है सिमलीपाल। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है सिमलीपाल, ये आपका स्टेट है उड़ीसा, ओडिशा। और ओडिशा में आपको याद रखना है सिमलीपाल। कौन सा? सिमलीपाल। टोटल 11 हैं यूनेस्को के, तो वो सभी 11 में जो है रेड पेन से लिख रहा हूँ, आपको याद रखना है। और जो सिमलीपाल है ये 2009 में इसको भी यूनेस्को की साइट बनाया गया था 2009 में UNESCO, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. और ये जो है वो रॉयल बंगाल टाइगर के लिए जाना जाता है, royal Bengal tiger. Royal Bengal tiger के लिए कौन सा फेमस है? वो है सिमलीपाल। सिमलीपाल कहाँ है? ओडिशा में। तो ये हो गए सात। आठवां जो है अचनकमार अमरकंटक मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बॉर्डर पे है। ये वन्य प्राणी और पौधों के लिए जाना जाता है। अचनकमार जो है वो आपका मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के, सॉरी जो है अचनकमार अमरकंटक जो है वो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बॉर्डर पे है। अचनकमार अमरकंटक कहाँ पे इसको हम नोट करेंगे? मध्य प्रदेश और ख़ास करके इसको छत्तीसगढ़ में ही जो है ये है अचनकमार। अचनकमार अमरकंटक छत्तीसगढ़ ये है, छत्तीसगढ़। अचनकमार अमरकंटक मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बॉर्डर पे है। और ये जो है यूनेस्को की साइट हमारा घोषित हुआ था 2012 में। ये जो है 2012 में यूनेस्को की साइट बना था और वन्य प्राणी और पेड़ पौधों के लिए ये फेमस है। ये किस लिए? वन्य प्राणी और वन्य प्राणी और पौधे, इनके लिए फेमस है अचनकमार अमरकंटक। कहाँ है? छत्तीसगढ़ में स्पेशली, लेकिन बॉर्डर पे है छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के। तो ये हमारे हो गए कितने? टोटल आठ। इसके बाद नौ नंबर पे ग्रेट निकोबार आपको याद रखना है। ग्रेट निकोबार अंडमान निकोबार में आपको याद रखना है ग्रेट निकोबार।
biosphere reserve Great Nicobar, ये अंडमान निकोबार में आपका पड़ेगा। 2013 में इसको जो है यूनेस्को की साइट बनाया गया था, यूनेस्को की साइट 2013 में। और ये जो स्पेशली जलीय घड़ियाल के लिए जाना जाता है, स्पेशली किस लिए जाना जाता है? जलीय घड़ियाल के लिए। ग्रेट निकोबार स्पेशली जलीय घड़ियाल के लिए जाना जाता है। इसके बाद अगस्त्या मलाई, अगस्त्या मलाई जो है वो केरल में है। केरल में हम एक अभी नीलगिरी को भी पढ़ चुके हैं, एक और आपको याद रखना है केरल में अगस्त्या मलाई, अगस्त्या मलाई। अगस्त्या मलाई कहाँ है? केरल में है। केरल में इसके पहले हम एक और देख चुके हैं, नीलगिरी केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु के बॉर्डर पे। समुद्री जीवों के लिए जाना जाता है ये। समुद्री जीवों के लिए 2016 में इसको जो है यूनेस्को की साइट बनाया गया था। 2016 में यूनेस्को की साइट बना था और ये जाना जाता है आपका समुद्री जीवों के लिए, समुद्री जीव। तो इस प्रकार से ये 10 हो गए और जो सबसे लेटेस्ट है वो ग्यारहवां है कंचनजंगा, यानी खांग चे दांगजोंग। तो ये है हमारा सिक्किम स्टेट। कौन सा है ये? सिक्किम। और सिक्किम में आपका पड़ेगा कंचनजंगा, कंचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व। और ये अभी आपका लेटेस्ट है जो कि 2018 में जो है इसको यूनेस्को की साइट बनाया गया है। 2018 में यूनेस्को की साइट इसको घोषित किया गया कंचनजंगा को। तो यहाँ पर अगर हम बात करें भारत का सबसे पहला, ये टोटल 11 हो जाने चाहिए, एक बार काउंट कर लेते हैं, कोई छूटा तो नहीं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और 11। ये देखिए, ये जो टोटल मैंने शुरुआत में आपको 11 बताए हैं, ये 11 जो हैं यूनेस्को की साइट हैं। हमने टोटल अभी 18 की बात की थी, इसका मतलब अभी आपके 7 और हैं जो जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हैं भारत के, लेकिन वो विश्व पटल पे नहीं है, अर्थात वो यूनेस्को की साइट नहीं है। ये स्टेट है सिक्किम। स्टेट भी आपको याद रखना है ताकि आप उसे सही मैच कर सकें। तो अब मैं ब्लू पेन का इस्तेमाल करूंगा ताकि आप डिफ्रेंशिएट कर सकें कि अब जो हम बताने जा रहे हैं वो आ, अन्य चीज़ों के लिए फेमस है, लेकिन वो यूनेस्को की साइट नहीं है। तो इसके बाद लिस्ट आउट करते हैं हम, एक एक स्टेट की तरफ से हम आ, चलेंगे।
इसके बाद जो है दो बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो असम में है। असम स्टेट ये हमारा है, असम स्टेट, असम। असम में आपको दो याद रखने हैं, एक तो डिब्रू सैखोवा और एक आपको याद रखना है मानस। तो पहले हम मानस देख लेते हैं। यहाँ पे आपका असम में मानस है, ये हो गया मानस। सॉरी, इसको हम रेड से नहीं लिखेंगे ताकि आप डिफ्रेंशिएट कर पाएँ कि अब जो है वो यूनेस्को की साइट्स नहीं है। ये है मानस। मानस राष्ट्रीय उद्यान जो है वो असम में है और दूसरा जो असम में आपका है वो है डिब्रू सैखोवा। डिब्रू सैखोवा यहाँ पे आपका है असम में डिब्रू सैखोवा। डिब्रू सैखोवा। डिब्रू सैखोवा के विषय में आपको एक पॉइंट याद रखना है कि यह भारत का सबसे छोटा बायोस्फीयर रिजर्व है। ये जो है सबसे छोटा, इसको लिखेंगे सबसे छोटा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र। सबसे छोटा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? डिब्रू सैखोवा, जो कि आपका है असम में। तो दो आपको असम में याद रखने हैं। इसके बाद जो है दिहांग दिबांग अरुणाचल प्रदेश में है, दिहांग और दिबांग, दिहांग दिबांग। तो ये अरुणाचल प्रदेश में आपका यहाँ पे है अरुणाचल प्रदेश, और ये आपका हो गया दिहांग दिबांग, दिहांग दिबांग। तो तीन आपके इधर ये और याद रखने हैं, अरुणाचल प्रदेश में दिहांग दिबांग और असम में आपको दो याद रखने हैं, डिब्रू सैखोवा और मानस, दो याद रखने हैं। इसके बाद देखिए गुजरात में आ जाइए इधर, तो गुजरात में बहुत फेमस है जो भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है और वो है कच्छ का रण। ये है आपका कच्छ का रण, कच्छ का रण। तो ये किस स्टेट में है? ये आपका है गुजरात। और इसके विषय में आपको क्या याद रखना है, ये भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है। इसका पॉइंट नोट करें, भारत का सबसे बड़ा, भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, आरक्षित क्षेत्र। सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो कच्छ का रण है, जो कि गुजरात में स्थित है। तो ये सबसे ग्रेट हो गया, यानी सबसे बड़ा हो गया। इसके बाद हिमाचल प्रदेश में आपको कोल्ड डेजर्ट याद रखना है, कोल्ड डेजर्ट जो कि सबसे दक्षिण में पड़ेगा, यानी भारत का दक्षिणतम बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो हिमाचल प्रदेश में है और उसका नाम है कोल्ड डेजर्ट। ये कौन सा हो गया आपका? Cold desert, cold desert biosphere reserve, ये आपका हिमाचल प्रदेश में है, ये हिमाचल प्रदेश में, और ये दक्षिणतम है, सबसे दक्षिण में, अ, सबसे, अ, सॉरी सबसे जो है उत्तरतम, सॉरी दक्षिणतम मैं कह रहा हूँ, उत्तर में, उत्तरतम यानी सबसे ईस्ट, अ, नॉर्थ में, सबसे उत्तर में यही है। उसके बाद देखिए ये नंदा देवी पड़ेगा, तो सबसे उत्तर में कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व स्थित है, वो है कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश। तो सबसे दक्षिण में भी कोई होगा, तो सबसे दक्षिण वाला हम पहले ही यहाँ आपको ग्रेट निकोबार बता रहे हैं, तो ये सबसे दक्षिण में है, सबसे दक्षिण में यही स्थित है ग्रेट निकोबार। तो ये भी पॉइंट आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद में आपका जो है, मध्य प्रदेश में हमने एक पचमढ़ी बताया था, और दूसरा आपको मध्य प्रदेश में एक और याद रखना है, वो है पन्ना। पन्ना, पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो मध्य प्रदेश में है, और इसको भी आपको याद रखना है। हालांकि ये यूनेस्को की साइट नहीं है, और जो पचमढ़ी है वो यूनेस्को की साइट है। एक लास्ट आंध्र प्रदेश में आपको शेषाचलम पहाड़ी जो है वो भी बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में संरक्षित की गई है। तो कौन सी पहाड़ी है आंध्र प्रदेश में? ये हमारा आंध्र प्रदेश स्टेट है, तो यहाँ पे आपको याद रखना है शेषाचलम पहाड़ी, शेषाचलम पहाड़ी, शेषाचलम पहाड़ी, इसको बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया है आंध्र प्रदेश में। तो अब हमने 11 उधर काउंट किए थे, और हमने देखिए ब्लू से कितने लिखे हैं, 1 2 3 4 5 6 और 7, तो 11 और 7 टोटल मिला के 18, 18 जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र यानी बायोस्फीयर रिजर्व्स जो हैं इंडिया में हैं, जिसमें से 11 जो हैं वो यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत के रूप में घोषित किए गए हैं। तो आपको दोनों ही तरीके से याद रखना है, टोटल 18 के नाम स्टेट वाइज याद रखने हैं, और उन 18 में से जो यूनेस्को की साइट हैं ग्यारह, उनको भी अलग से याद रखना है। एक देखिए जलीय मन्नार की खाड़ी जो है वो जलीय है, ये यहाँ पे खाड़ी है तो जलीय क्षेत्र है, बाकी सब स्थल पे उपस्थित हैं। सबसे पहला जो है वो नीलगिरी है, सबसे छोटा डिब्रू सैखोवा है और सबसे बड़ा कच्छ का रण है, सबसे उत्तर में कोल्ड डेजर्ट है और सबसे दक्षिण में ग्रेट निकोबार है। तो इस तरीके से टोटल 18 ये हो जाते हैं। और जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र फ्रेंड्स क्या होता है, ये पूरा का पूरा पारिस्थितिक तंत्र को ही संरक्षित कर दिया जाता है। उसके अंदर नदियाँ, पहाड़, पर्वत, झील जो भी उस एरिया में आ जाएगा वो सबका सब जो है सुरक्षित कर दिया जाता है, एज इट इज़ पूरा पारिस्थितिक तंत्र ही सुरक्षित कर दिया जाता है। उस एरिया को बायोस्फीयर रिजर्व कहा जाता है। लेकिन बहुत बड़ा एरिया होता है, इसलिए इसमें तीन प्रकार के क्षेत्र होते हैं। एक क्षेत्र होता है कोर। कोर बहुत संवेदनशील एरिया होते हैं जिसको बहुत ज़्यादा सुरक्षित करने की ज़रूरत होती है, तो वहाँ पे किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप अनुमति नहीं है। सिर्फ मॉनिटरिंग की जाती है, देखभाल की जाती है, लेकिन मानवीय गतिविधियों को अलाउड नहीं है। कुछ वैज्ञानिक शोध किए जा सकते हैं जिनका प्रतिकूल प्रभाव ना होता हो। दूसरे क्षेत्र है बफर जोन, जहाँ पे शोध, प्रशिक्षण, शिक्षा संबंधी कार्य हो सकते हैं, सीमित पर्यटन भी हो सकता है, लेकिन अधिवास वगैरह नहीं होते हैं सामान्यतः। संक्रमण क्षेत्र जो होता है, ट्रांजिशन फेज जोन जो होता है, वहाँ पे पर्यटन, आमोद प्रमोद, अधिवास, मानवीय क्रियाकलाप, शोध, शिक्षा सब कुछ अलाउड होता है, तो वो संक्रमण क्षेत्र होता है। ये बाहरी जो एरिया होता है उससे लगा हुआ क्षेत्र होता है। तो इस प्रकार से आपको इस क्लास में इतनी चीज़ें ध्यान रखनी है और इसी तरीके से आपको मैप पे लिख करके रखना है ताकि आप इसे आसानी से याद कर सकें। तो मिलते हैं एक और बेहतर क्लास के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।